दोस्तों इस वीडियो में हम सीखेंगे कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का एटीएम कार्ड ब्लॉक होने पर अनब्लॉक कैसे करेंगे। देखिए दोस्तों मेरे साथ भी इस तरह का प्रॉब्लम हुआ है, ठीक है। मैं जब भी इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का अकाउंट को फोन पे एप्लीकेशन के अंदर ऐड करके यूपीआई पिन सेट करने के लिए कोशिश कर रहा था और वहां पे मेरा जो यूपीआई पिन सेट नहीं हो रहा है, क्योंकि मेरा जो एटीएम कार्ड दोस्तों ऑलरेडी ब्लॉक हो चुका है, ठीक है। तो मेरा यूपीआई पिन सेट ही नहीं हो रहा है। तो अगर दोस्तों आपका भी इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का एटीएम कार्ड ब्लॉक हो चुका है और आप चाहते हैं कि अनब्लॉक करना, तो आपने दोस्तों सही वीडियो पर आपने क्लिक किया। आप अगर इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करोगे तो दोस्तों हंड्रेड परसेंट आपका जो एटीएम कार्ड अनब्लॉक सक्सेसफुल हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों रुपए ब्लॉकेड डेबिट कार्ड, यहाँ पे मेरे को अनब्लॉक करने का ऑप्शन आ रहा है। और दोस्तों देखिए मैं तो इस वाले ऑप्शन पे आ पा रहा हूँ और काफी सारे यूजर इस तरह का दोस्तों उनको ऑप्शन ही नहीं आ रहा है। मतलब कि देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे बैक बटन में प्रेस करूंगा और उसके बाद यहाँ पे रुपे डेबिट कार्ड वाला ऑप्शन पे मैं क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद उनको इस तरफ का दोस्तों ऑप्शन नहीं आ रहा है, ठीक है। मतलब कि यहाँ पे एटीएम कार्ड को अनब्लॉक करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है। उनको दोस्तों किस तरफ का ऑप्शन आ रहा है, जैसा कि transaction failed करके, मतलब कि उन्होंने जैसे रुपे डेबिट कार्ड वाला ऑप्शन पे क्लिक कर रहे और उनको transaction failed करके प्रॉब्लम को फेस करना पड़ रहा है। तो अगर दोस्तों आपका साथ भी इस तरह का प्रॉब्लम है तो भी दोस्तों इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना, ठीक है। इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन भी दोस्तों मैं आपको बताऊंगा, जिससे कि आपका जो एटीएम कार्ड को आप बहुत ही आसान तरीके से अनब्लॉक कर पाओगे। तो चलिए दोस्तों क्या कुछ प्रोसेस है सब कुछ मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो देखिए दोस्तों इसलिए आपको सबसे पहले करना क्या है, अपना मोबाइल पे प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना, ठीक है। तो जैसा कि दोस्तों मैं प्ले स्टोर एप्लीकेशन को मैं ओपन करूंगा। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च बार में लिखना है दोस्तों IPPB, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे आपको सर्च बटन पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद अभी यहाँ पे दोस्तों देखिए, अगर आपका मोबाइल पे ये जो IPPB मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन को अपडेट मांग रहा है तो आपको सबसे पहले करना क्या है, यहाँ पे अपडेट वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक करके ये जो एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना, ठीक है। देखिए दोस्तों कभी कभी ये जो IPPB mobile banking application update नहीं होने का कारण भी दोस्तों आपको बार बार transaction failed करके प्रॉब्लम को सामना करना पड़ेगा। और तो दोस्तों आपका जो एटीएम कार्ड ब्लॉक होने पर भी नहीं, जब दोस्तों एटीएम कार्ड ब्लॉक ना होने पर भी आपको transaction failed करके प्रॉब्लम को सामना करना पड़ेगा, ठीक है। मतलब कि आप जब भी रुपए डेबिट कार्ड वाला ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे और वहां पे आपको transaction failed करके प्रॉब्लम को सामना करना पड़ सकता है। तो जब भी दोस्तों ये जो एप्लीकेशन आपको अपडेट मांगेगा तो आपको अपडेट करते रहना है, ठीक है। ये दोस्तों पहला नंबर काम है, मैंने ऑलरेडी अपडेट करके रखा है। तो आपको अपडेट करने के बाद अभी आपको दोस्तों और एक काम करना होगा, जो कि अपना मोबाइल पे सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन करना पड़ेगा। तो जैसा कि यहाँ पे मैं सेटिंग पर मैं क्लिक करूंगा और उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको करना के थोड़ा सा आपको इस तरह स्क्रॉल करते आना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप्स करके। देखिए किसी किसी मोबाइल में डिफॉल्ट ऐप करके ऑप्शन मिलेगा, नहीं तो आप सेटिंग करके ऑप्शन मिलेगा, नहीं तो आप मैनेजर करके ऑप्शन मिलेगा। जो भी आपको वही वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद आपका डिवाइस पे जितने भी एप्लीकेशन इंस्टॉलेड होगा वो सारा का सारा एप्लीकेशन इंस्टॉलेड लिस्ट यहाँ पे शो होगा। अब यहाँ पे दोस्तों आपको करना है कि आपको IPPB मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन को आपको ढूंढना होगा, ठीक है। तो जैसा कि यहाँ पे हम सर्च करेंगे IPPB मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन को, तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा इस तरह स्क्रॉल करते आना है और यहाँ पे देख सकते हो IPPB मोबाइल करके लिखा हुआ रहेगा।
आपको इसी ऑप्शन पे क्लिक कर देना, ठीक है। एप्लीकेशन पर आपको क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद अभी दोस्तों देखिए IPPB मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन का सारा का सारा इंफॉर्मेशन यहाँ पे दोस्तों खुल के आ जाएगा। अभी यहाँ पे दोस्तों आपको करना के और एक ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा जो कि स्टोरेज वाला ऑप्शन। तो यहाँ पे देख लेना, जहाँ पे दोस्तों स्टोरेज करके लिखा हुआ रहेगा आपको वही वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना। तो यहाँ पे दोस्तों मैं करूंगा क्या, थोड़ा सा इस तरह स्क्रॉल करूंगा, यहाँ पे देख सकते हो स्टोरेज करके लिखा हुआ आ रहा है, तो यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद अभी दोस्तों पूरा लास्ट में देख सकते हो आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, एक दोस्तों क्लियर डाटा ऑप्शन और एक क्लियर कैश ऑप्शन, ठीक है। तो आपको सबसे पहले करना है यहाँ पे क्लियर कैच वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना और उसके बाद आपको सेकंड नंबर पे इनका जो डाटा को दोस्तों आपको डिलीट कर देना। देखिए दोस्तों इससे क्या होगा कि IPPB मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन एक नया वाला एप्लीकेशन बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्लियर कर देना। तो आप जैसा ही क्लियर वाला ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे और उसके बाद इस तरह आपका दो ऑप्शन मिलेगा, आपको डिलीट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना। डिलीट वाला ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे बैक बटन पे प्रेस कर देना और उसके बाद अभी अपना मोबाइल पे IPPB मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन को ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद अभी दोस्तों आपको फिर से पासबुक का जरूरत पड़ेगा, मतलब कि आपका जो अकाउंट डिटेल्स, ठीक है, क्योंकि आपने ये जो एप्लीकेशन का डाटा को दोस्तों आपने डिलीट करवा दिया। तब जैसे ही डाटा को डिलीट करने के बाद आप दोस्तों IPPB मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन का आप जैसा ही ओपन करोगे तो यहाँ पे आपको फिर से नया तरीके से यहाँ पे register sign up process complete करना होगा, ठीक है। तो आपको करना है कि यहाँ पे लॉगिन now वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना और उसके बाद इसको आपको अलग परमिशन आपको दे देना है। अलग परमिशन देने के बाद यहाँ पे आपको सिम वेरीफाई करना होगा, तो आपको करना है कि सिम वेरीफाई कर लेना, टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कर देना और उसके बाद स्टार्ट एसएमएस वेरिफिकेशन वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना। और यहाँ पे दोस्तों तीन स्टेप कंप्लीट हो जाएगा, आपका जो मोबाइल नंबर वेरीफाई होगा। वेरीफाई दोस्तों जैसा ही कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद आपका मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ठीक है। ओटीपी दोस्तों यहाँ पे ऑटोमेटिकली फिलअप ले लेगा और उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको करना है कि रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपको फिलअप करना पड़ेगा, जैसा कि अकाउंट नंबर, कस्टमर आईडी और दोस्तों डेट ऑफ बर्थ और पूरा लास्ट में आपका जो मोबाइल नंबर ऑटोमेटिकली फिलअप रहेगा। तो यहाँ पे आपको आपका जो अकाउंट डिटेल्स आपको भर देना। तो जैसा कि मेरा जो अकाउंट डिटेल्स मैं भर देता हूँ और यहाँ पे दोस्तों मेरा जो अकाउंट नंबर, कस्टमर आईडी और डेट ऑफ बर्थ दोस्तों मैंने डाल दिया। अभी दोस्तों सारा डिटेल्स फिल करने के बाद यहाँ पे रजिस्टर वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना और उसके बाद यहाँ पे दोस्तों अभी आपको बताएगा कि आपको पोर का नया वाला एमपिन आपको क्रिएट करने के लिए, ठीक है। और याद रखना दोस्तों आपने जो पहले से ही पोर का एमपिन आपने क्रिएट करके रखा था और दोस्तों गलती से भी यहाँ पे री एंटर मत कर देना, ठीक है। क्योंकि दोस्तों देखिए आप अगर ओल्ड एमपिन यहाँ पे अगर डालोगे ना तो आपको फिर से नया तरीके से यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फॉर्म दोस्तों आपको फिल अप करना पड़ेगा, मतलब कि आपका जो अकाउंट डिटेल्स आपको फिर से डालना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे सेट ही नहीं होगा। तो यहाँ पे आपको जो भी आप एमपिन आप क्रिएट करोगे और दोस्तों नया वाला होना चाहिए, कभी भी यहाँ पे आपने क्रिएट नहीं किया होना चाहिए, ठीक है। मतलब कि आपको नया वाला एमपिन आपको क्रिएट करना पड़ेगा। तो जैसा कि यहाँ पे दोस्तों मैं पोर का नया वाला एमपिन दोस्तों मैं क्रिएट कर लेता हूँ और उसी एमपिन को यहाँ पे री एंटर में कर देता हूँ। और यहाँ पे दोस्तों मैंने एमपिन डाल दिया और उसके बाद यहाँ पे आपको करना है सेट एमपिन वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद यहाँ पे दोस्तों कुछ क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिन क्वेश्चन का आपको आंसर देना पड़ेगा। जैसा कि बहुत ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, what is the place of your birth, आपका जो जन्म स्थान का नेम यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा। What is the past school that you attended, आपका जो पास्ट स्कूल का नेम यहाँ पे सेकंड नंबर वाला ऑप्शन पे आपको डालना पड़ेगा। What is the name of your favourite friend, आपका जो फेवरेट फ्रेंड का नेम यहाँ पे डालना पड़ेगा। और उसके बाद पूरा लास्ट में आपका जो फेवरेट टीचर का नेम आपको डालना पड़ेगा। जरूरी है नहीं कि दोस्तों आपको सही से आंसर डालना पड़ेगा, आप जो भी आप आंसर डालोगे उसको आपको याद रखना है। ये जो क्वेश्चन का आपको आंसर देना क्यों पड़ता है, क्योंकि दोस्तों आपने जो पोर्ट एरिया का एमपिन आपने क्रिएट करके रखा है, वो जो एमपिन कभी कभी दोस्तों आप अगर भूल जाओगे तो उसके बाद इनमें से कोई सा भी क्वेश्चन का आप आंसर डाल के आप एमपिन को फॉरगेट कर पाओगे, ठीक है, रीसेट कर पाओगे। तो आप जो भी आप क्वेश्चन का आंसर डालोगे उसको आपको याद रखना है, ठीक है। तो जैसा कि मैं सारा क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे दोस्तों मैं डाल देता हूँ और यहाँ पे मैं सारा क्वेश्चन का आंसर मैंने डाल दिया और उसके बाद यहाँ पे सबमिट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना। और उसके बाद आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे छह अंक का ओटीपी आएगा। ओटीपी दोस्तों यहाँ पे ऑटोमेटिकली फिलअप ले लेगा और उसके बाद आपका जो रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा, ठीक है। और अभी आपको करना कि यहाँ पे लॉगिन वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना और आपने जो पोर्ट का नया वाला एमपिन आपने क्रिएट करके रखा है वो जो एमपिन यहाँ पे आपको डाल देना। तो जैसा कि यहाँ पे मैं पोर्ट का एमपिन दोस्तों मैंने डाल दिया और उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है, ठीक है। लोडिंग लेने के बाद आप दोस्तों IPPB मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन के अंदर प्रॉपर तरीके से ओपन सक्सेसफुल हो जाओगे। और उसके बाद यहाँ पे आपको करना है कि फिर से आपको इस तरह स्क्रॉल करते आना है और अभी दोस्तों रुपए डेबिट कार्ड वाला ऑप्शन पे क्लिक करके देखना क्या दोस्तों आपका जो transaction failed करके प्रॉब्लम को सामना करना पड़ता था वो जो प्रॉब्लम को सामना करना पड़ेगा कि नहीं। तब जैसे रुपए डेबिट कार्ड वाला ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे, मैं दोस्तों 100% गारंटी के साथ बोलता हूं आपको भी एटीएम कार्ड अनब्लॉक करने का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो मेरे जो एटीएम कार्ड ऑलरेडी दोस्तों ब्लॉकेड है, आपको इस तरह का अनब्लॉक वर्चुअल डेबिट कार्ड करके आपको एक ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आपका जो एटीएम कार्ड शो होगा और यहाँ पे आपको अनब्लॉक करने का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। देखिए दोस्तों ये जो आपका मोबाइल पे एटीएम कार्ड को अनब्लॉक करने का तभी दोस्तों ऑप्शन आएगा जब दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको जैसा तरीका बताया ऐसा तरीका स्टेप बाय स्टेप आप फॉलो करोगे, ठीक है, तभी आपको एटीएम कार्ड को अनब्लॉक करने का ऑप्शन मिलेगा, वरना ऑप्शन ही नहीं आएगा, आपको transaction failed करके प्रॉब्लम को सामना करना पड़ेगा। तो उसके बाद दोस्तों देखिए मैंने जैसा तरीका बताया ऐसा तरीका आपने स्टेप बाय स्टेप फॉलो किया होगा और आपको भी एटीएम कार्ड को अनब्लॉक करने का ऑप्शन मिला होगा। तो अभी आपको एटीएम कार्ड को अनब्लॉक करने के लिए करना क्या है दोस्तों, आपको यहाँ पे अनब्लॉक वर्चुअल डेबिट कार्ड करके आपको एक ऑप्शन मिलेगा, आपको पूरा पास्ट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पे आपका जो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का अकाउंट का लास्ट चार अंक का नंबर दोस्तों यहाँ पे शो होगा और एटीएम कार्ड का पास्ट छह डिजिट का नंबर और लास्ट चार अंक का नंबर यहाँ पे शो होगा। और अभी आपको करना है कि दोस्तों एटीएम कार्ड को अनब्लॉक करने के लिए पूरा लास्ट में यहाँ पे कंफर्म वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना। अब जैसा ही कंफर्म वाला ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे और उसके बाद आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे छह अंक का ओटीपी आएगा। ओटीपी दोस्तों यहाँ पे आपको ध्यान से फिलअप कर देना, ठीक है। और यहाँ पे मैंने ओटीपी डाल दिया, आपको भी दोस्तों इस तरह ओटीपी डालने के बाद सबमिट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना। सबमिट वाला ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अभी यहाँ पे दोस्तों देख लेना virtual debit card unblocked successfully.
यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो आपका सामने मेरे जो एटीएम कार्ड को मैंने अनब्लॉक करके मैं आपको दिखा दिया। यहाँ पे डेट भी देख सकते हो और यहाँ पे आपका जो रेफरल नंबर भी शो होगा, ठीक है। आपको भी दोस्तों करना कुछ भी नहीं, मैंने जैसा तरीका इस वीडियो में बताया ऐसा तरीका फॉलो कर लेना, आपका भी दोस्तों एटीएम कार्ड बहुत ही आसान तरीके से अनब्लॉक हो जाएगा, ठीक है। आपको भी दोस्तों इस तरफ अनब्लॉक करने के बाद गो टू होम वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना और उसके बाद अभी दोस्तों आपको करने के फिर से आपको रुपए डेबिट कार्ड वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद अभी यहाँ पे दोस्तों देख लेना, यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो रुपए ब्लॉकेड डेबिट कार्ड करके ऑप्शन मिलता था, अभी यहाँ पे दोस्तों क्या ऑप्शन आ रहा है, रुपए एक्टिव डेबिट कार्ड, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों मेरे को अनब्लॉक करने का ऑप्शन आता था, अभी यहाँ पे मेरे को मैनेज लिमिट करके ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। अभी दोस्तों मेरे जो एटीएम कार्ड का सारा डिटेल्स नंबर चेक करने के लिए करना क्या है, यहाँ पे व्यू कार्ड डिटेल्स वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद आपने जो पोर्ट का नया वाला एमपिन आपने क्रिएट किया और जो एमपिन यहाँ पे आपको डाल देना। एमपिन डालने के बाद यहाँ पे कंफर्म वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो मेरे जो एटीएम कार्ड का सारा डिटेल्स नंबर दोस्तों दिखाई दे रहा है। मतलब कि मेरे जो एटीएम कार्ड का 16 डिजिट का card number, CVV code, expiry date और दोस्तों सारा डिटेल्स यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। अभी ये जो एटीएम कार्ड का डिटेल्स है, आप दोस्तों कोई भी यूपीआई एप्लीकेशन के अंदर इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का अकाउंट को ऐड करके ये जो एटीएम कार्ड का डिटेल्स आप डाल के यूपीआई पिन सेट कर पाओगे, ठीक है। तो आशा करता हूं दोस्तों मेरे बात आपको क्लियर हो गया होगा और मैंने जैसा तरीका बताया ऐसा तरीका स्टेप बाय स्टेप फॉलो करने के बाद कि आपका जो एटीएम कार्ड 100% अनब्लॉक हो गया होगा। अगर फिर भी आपका मन में कुछ भी डाउट है, कुछ भी प्रॉब्लम है, तो दोस्तों मेरा वीडियो का कमेंट बॉक्स में आपका जो भी डाउट है, प्रॉब्लम आप कमेंट कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों इतना वीडियो टॉपिक के बारे में वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना। अगर आपको इस वीडियो को देखने के बाद आपको कुछ भी फायदा हुआ तो भाई मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।